जम्मू कश्मीर के पुंच में गुरुवार हुए आतंकी हमले में भटिंडा के सिपाही सेवक सिंग्स भी शहीद हो गए तलवंडी साबो के गाउं बागा के रहने वाले शहीद जवान सेवक सिंग्स अपने माता पिता की इकलौती आउलाद थे उनकी दो बहने हैं शहादत की खबर सुनते ही परिवार गम में डूब गया दोनों बहनों का रो रो कर बुरा हाल है वहीं शहीद की मां बार बार अपना होश खो रही है दो बहनों में से एक शादी शुदा है और एक अविवाहित है शहीद सेवक सिंग की बहन ने बताया कि गुरुवार सुभह उसने अपने भाई से बात की थी वो बता रहा था कि हम खाना लेकर जा रहे हैं देर शाम को उन्हें सेना अधिकारियों से फोन आया कि पता चला कि पुंच में हुए आतंकी हमले में सेवक सिंग शहीद हो गए शहीद सेवक सिंग 2018 में भातिय सेना में भरती हुए थे बहन ने बताया कि भाई को बचपन से ही देश की सेवा करने का जुनून था और उसी जुनून के साथ वो आर्मी में भरती हुआ था गाउं के हरनेक सिंग ने कहा कि सहीद सेवक सिंग का परिवार अती गरीब था ले उन्होंने पताये कि सेवक के बेतन पर ही पूरे परिवार का गुजारा होता था। भारत के वीर सपूत को पूरे सेने सम्मान के साथ सनिवार को अंतिम विदाई दी गई। शहीद के अंतिम दर्सन को हजारों लोगों का ताता लग गया। हर किसी ने अपने वीर सपूत को सलाम करके विदा किया जब शहीद का शव गाउं पहुचा तो पूरे गाउं में मातम छा गया और शव यात्रा के दोरान लोगों ने पाकिस्तान मुर्दाबाद के नारे भी लगाई शहीद की मा परमजीत कौर ने विलाप करते हुए कहा कि मेरे शेर ने देश की रक्षा के लिए शहादत का जाम पिया है उन्होंने सेना से अपील की कि पाकिस्तान के आतंकियों ने हमारे पांच जवानों को शहीद किया है अब भारतिय सेना की बारी है कि वो पाकिस्तान के उन दस हमलावरों को मार गिराए शहीद की मा समेथ पूरे गाउं के लोग ने पाकिस्तान मुर्दाबाद के नारे लगाए और इस आतंकी घटना को कायर्टवपून घटना करार दिया मा भारती के लाल अमर बलिदानी शहीद सेवक सिंग को शिवालिक जर्नल कोटी-कोटी नमन करता है जै हिंद जै भारत अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर बैल आइकन दबाना ना भूले अगर आप हमारी वीडियो को फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो और लाइक करना ना भूले